सर्दियों में गाजर, मूली, हरी मिर्च और आंवले की अचार के साथ साथ अगर गर्मा गर्म पराठे भी मिल जाए तो नाश्ते का मज़ा दुगुना हो जाता है। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही आसान अचार की रेसिपी, जिसे आप बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं, जैसे मम्मी दादी का टेस्ट वाला अचार और और भी बहुत ही सिंपल तरीके से अचार की इतनी सिंपल और आसान रेसिपी आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। तो चलिए आज की हम मिक्स अचार की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। मिक्स अचार बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गाजर, मूली, आंवले को स्टीम करके बीजन निकाल दिया है और हरी मिर्च लिया है। आप इसके जगह तीखी वाली हरी मिर्च का भी यूज कर सकते हैं। और इस सबको पहले से ही हम धोकर वाश करके सुखा लिए थे, फिर मैंने लंबे साइज में कट किए हैं। मसाले में मैंने खड़ा धनिया लिया है, पीला वाला सरसों, मेथी दाना और एक चम्मच जीरा लिया है और इसको हम रोस्ट करके पाउडर तैयार कर लिए हैं। और साथ में मसाले में मैंने डाला है एक चम्मच मिर्च पाउडर, उसके बाद हमने डाला है हल्दी पाउडर, अजवाइन और सौंफ है। एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल में अचार बहुत ही टेस्टी बनती है। और कढ़ाई में हम तेल गरम कर दिए हैं और ये देखिए तेल हमारे हाथ से अच्छे से गरम हो गया है और हम फ्लेम को हम लो पे कर देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। लो फ्लेम पे ही मसाले डालें, नहीं तो मसाले हमारी जल जाएगी। सारे मसाले को हम इसमें डाल दिए हैं और इसको अच्छे तरीके से मिला लेंगे। बहुत ही आसान रेसिपी है और झटपट अचार बनके तैयार हो जाती है। इसमें हम सारी आल मैंने डाल दिए हैं इसमें गाजर, मूली, आंवला और हरी मिर्च को और इस सबको हम मसाले के साथ मिलाएंगे। ये झटपट बनने वाली मिक्स अचार की रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी बनती है पराठे के साथ या खाना खाने के समय और टिफ़िन में भी लेके जा सकते हैं इसको, या सफ़र में भी इसको लेके जा सकते हैं। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक ऐड करेंगे और ये जल्दी ख़राब भी नहीं होती है। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसको आप बिना धूप में भी लगाए हुए रख सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होती है। अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच लेमन जूस। लेमन जूस से खट्टा खट्टा फ्लेवर भी आ जाता है, इसमें अचार का टेस्ट दुगुना हो जाता है और ये लंबे टाइम तक चलती भी है ये अचार।
हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये देखिए हमारी अचार अच्छे से मिक्स हो गई है, कितने बढ़िया कलर भी आई है। अब फ्लेम को हम बंद कर दिए हैं और इसको एक मिनट तक और हम चलाते रहेंगे ताकि अचार में अच्छे से मसाले मिक्स हो जाए। और इसको आप अभी से ही खाना शुरू कर सकते हैं अचार को। और अब हम देखिए एक प्लेट में निकाल लिए हैं। ये देखिए झटपट बनके तैयार हो गई है। आप लोग भी इसको ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.